दोस्तों मृत्यू के समय जीव और उसके शरीर के साथ क्या घटित हो रहा होता है। ये वहाँ उपस्ते तन्य लोगों को अंदाजा नहीं लग पाता, लेकिन घटनाए तेजी से घटती हैं। मृत्यू की देहली इस पर खड़े व्यक्ती की सबसे पहले वाकिंद्रिय उसके मन में विलीन हो जाती है। जीव के सूक्षम शरीर के भीतर प्रस्थान करता है। जीव किसी दूसरी नारी में प्रवेश करते हैं। जीव करने के बाद ब्रहम को प्राप्त हो जाता है। और फिर मुक्त हो जाता है। दोस्तों देवयानपत के संदर्व में शंकराचार्य जी निस पश्ट रूप से उलेक्त किया है। वे ही देवयानपत में जाकर सगुन ब्रहम को प्राप्त होते हैं। और जो लोग निर्गुन ब्रहम की उपसना करके ब्रहमविद्या प्राप्त करते हैं, वे लोग देवयानपत से नहीं जाते। अगनी के सयोग से जब स्थूल शरीर नष्ट हो जाता है, उस समय सूक्षम शरीर नष्ट नहीं हुआ करता है। जो लोग मृत्यू के अनंतर देवयानपत से गती करते हैं, उनको अगनी और ज्योती नाम के देवता अपने अधिकृत स्थानों के द्वारा ले जाते हैं। उसके बाद हाँ अथवा दिवस के अभिमानी देवता ले जाते हैं। उसके बाद शुकलपक्ष के देवता तथा उत्तरायन के देवता ले जाते हैं। यदी थोड़ा सपष्ट शब्दों में कहें तो देवयान पत में सबसे पहले अगने देवता का अधिकृत देश आता है। इश्ट के अविनार्शी धाम जाते हैं। परंतु जो लोग ईश्वर की पूजा पार्थ नहीं करते और उनमें भक्ती रखते हैं लेकिन परुपकारी कार्य जैसे दान आधी पुन्य कर्म करते हैं। विम्रित्यू के बाद देवयान मार्ग से नहीं जाते बलकि पित्रिय पित्रियान मार्ग से जाते हैं। और उच्छ लोकों में जन्म लेकर वहां के अश्वर्य सुक भोगते हैं। लेकिन उनका पुनर जन्म होता है। पित्रियान मार्ग से भी चंद्रलोग जाना पड़ता है। लेकिन वो रास्ता थोड़ा अलग होता है। उस पत पर धूम, रात्रीक, क्रिश्न पक्ष, दक्षनायन आदी देवताओं के अधिकृत देश पढ़ते हैं अर्थात ये सब देवता उस जीव को अपने अधिकृत स्थान के मध्य से ले जाते हैं दोस्तों चंद्रलोग कभी तो बहुत गर्म रहता है और कभी अतिरिक्षीतल हो जाता है वहाँ अपने स्थूल शरीर के साथ कोई मनुष्य नहीं रह सकता लेकिन अपने सूक्षम शरीर के साथ जो मृत्यू के बाद मिलती है उस शरीर में वह वहां चंद्रलोग में रह सकता है लेकिन जो मनुष्य ईश्वर की पूजा नहीं करते कोई परोपकार भी नहीं करते जो केवल इंद्रियो सुक्भोग में ही अपना पूरा जीवन व्यतीत करते हैं वे लोग मृत्यू के बाद ना तो देवयान पत से जाते हैं और ना ही पित्रियान पत से बलकी वे कीक पतंग या पशुयोनी जैसी उनकी आसकती आवासना हो उसमें में बार-बार यहीं जन्म लेते हैं और यहीं मरते हैं दोस्तों जो लोग अत्यदिक पाप करते हैं निरी और असहायों को सताने में जिन्हें आनन्द आता है ऐसे नराधमों की गती मृत्यू के बाद निम्न लोकों यानी नर्क में होती है वहाँ ये जिस स्तर का कष्ट दूसरों को दिये होते हैं उसका दस गुना कष्ट नरक में पाते हैं और पुना उसके पास इस ब्रमान्डिय सफर में उन्नती करने का और आगे बढ़ने का अवसर होता है दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही ग्यानवर्धक जानकारियां मिलती रहेंगी धन्यवाद